हाय फ्रेंड्स, उम्मीद करता हूँ आप सब खैरियत से होंगे। आज हम बात करेंगे इस वीडियो में जो आज पेपर हुआ है FAA exam का, किस टाइप का पेपर था, Safe Score क्या रहने वाला है, Expected Cut Off कितना हो सकता है। तो अगर हम पेपर लेवल की बात करेंगे, हम इसको इजी टू मॉडरेट लेवल कहेंगे, क्योंकि एक दो पोर्शन इसमें ऐसे थे जो कि बहुत ज़्यादा टाइम कंज्यूमिंग है, सच एज मैथमेटिक्स, स्टैटिस्टिक्स और अकाउंटेंसी में भी एक दो क्वेश्चन न्यूमेरिकल क्वेश्चन आए थे। तो ओवरऑल अगर हम बात करेंगे पेपर लेवल की तो इजी टू मॉडरेट लेवल का पेपर था। तो स्क्रीन पे आप देख सकते हो, अगर हम इसमें Safe Score देखेंगे, Safe Score क्या रहने वाला है और Expected Cut Off कितना हो सकता है इस पेपर में। जनरल नॉलेज जो कि बहुत ही इजी पोर्शन था, इसमें अगर आपने 23 टू 24 स्कोर किया है तो इस कंपोनेंट के लिए ये Safe Score है। अकॉर्डिंगली अगर हम देखेंगे अकाउंटेंसी, इसमें भी अगर आपका स्कोर 23 रहा है तो ये भी Safe Score है। इंग्लिश में 8 मार्क्स, स्टैटिस्टिक्स इसमें 6 मार्क्स Safe Score है out of 10, economics 6 marks, general science 8 marks, mathematics 6 marks, computer 7 to 8 marks. तो इसके अराउंड अगर आपका स्कोर आ रहा है तो ये इस पेपर में Safe Score है। जब रिजल्ट आएगा तब आप देख लेना, इसमें ज़्यादा फ़र्क नहीं होगा।
एक दो मार्क्स की डिफरेंस हो सकती है, इसे ज़्यादा भी हो सकता है या कम भी हो सकता है, लेकिन ज़्यादा डिफरेंस नहीं रहेगी। अराउंड 89 टू 91 जिस कैंडिडेट का भी स्कोर आ रहा है इस पेपर में, तो इस पेपर के लिए ये Safe Score है। फिर भी जिनका आज अच्छा हुआ है उनके लिए अच्छी बात है, जिनका अच्छा नहीं हुआ है आने वाले दिनों में बहुत सारे Jkssb exams है, फिक्र करने की कोई ज़रूरत नहीं है। आप अपनी प्रिपरेशन कंटिन्यू रखिए, किसी न किसी एग्ज़ाम में आप डेफिनेटली कामयाब हो जाओगे।